इस कहानी की शुरुआत में हमें लुका नाम के लड़के को दिखा जाता है जिसे उसके डेट पेंकराज तलवा चलाना सिखा रहे होते हैं क्योंकि लुका की मा मांडा को कुछ सालों पेले लाट जिया नाम की इविल जादुगर ने किड्नेप कर लिया था इसलिए तबी वहाँ पर एक लड़का आता है जो लुका से एक ओप के बारे में पूंचता है लेकिन तबी लुका की डेट उसे सफर पर चलने के लिए बुला लेते हैं और लुका परसी को साथ लेकर अपने डेट के साथ कोबर किंडम में जाने के लिए निकल जाता है क्योंकि वह के राजा ने उन्हें मिलने बुलाया था इस सफर के दोरान बहुत सही राक्षस उन्हें रोकने कोशिश करते हैं लेकिन पेंकराइज सभी को माँ डालते हैं और काफी दिनों के सफर के बाद वो कौबर किंग्डम में पहुंच जाते हैं जान लुका की राचकुमार हेरी से दोस्ती हो जाती है और जब वो साथ में खेल रहे होते हैं तब भी लाट जया के दुश्ट राक्षस हेरी को पकड़कर अपने सार ले जाते हैं यह सब देखकर लुका अपने डेट को यह सब बताने के लिए महल की तरह बागता है फिर पेंकराइज लुका के साथ उस गु की देता है जिससे पेंकराज को ना चाते हुए भी हाना बढ़ता है और लाट जया के राक्षस उसे बुरी तरीके से मानने लगते हैं पेंकराज इससे बुरी तरीके से इंजड़ो जाते हैं इसलिए मरते मरते अपने बेटे को बताते हैं कि तुमारी मा अभी भी जिन्द और लार्जिया ने ही तुम्हारी मागों किड्नेप किया था लूका अपने डेट के मरने की वज़े से बहुत दुखी होता है तो लार्जिया उसे यह था कि तुम हमेशा के लिए मेरे गुलाम रहोगे फिर हमें दस साल बात का सिन दिखाया जाता है जहां लूका अब बढ़ हिरी की तरह ही बहुत साही लोगों किड्नेप कर रखा था जिनसे वह जवर्दस्ति काम करवाया करता था एक दिल लूका और हिरी को एक आदमी बताता है कि मुझे आसे निकलने का रास्ता पता है क्योंकि जब भी कोई आदमी मर जाता है तो उसे बेरल में भरकर नदी में दिया जाता है इसलिए तुम उस रास्ते से बाहर निकल सकते हो हिरी को आइडिया बहुत अच्छा लगता है और और दोनों रात को उस दिया पर आ जाते हैं जान लाट जायके डीमन मरे हुए लोगों को नदी में फेका करते थे लुका और हिरी अपनी बोड़ी पर मरे हु इसे और दोनों खुश होते हैं लेकिन तब वह जरने से निचे घर जाते हैं जिस से डीमन उन्हें धेख लेते हैं और उन्हें पकड़ने के लिए उनके पीचे पर जाते हैं फैरिय अ कि मैं लार जिया के महल पर नचर रख सकूँ क्यों कि लार जिया नर का दरुज़ा खोल कर अपने गुरू नीमजो को वापस लाना चाहता है तो लोकाउं से बूरुज़ था है कि और इस पूरी दुनिया को बुराइं में बदलने की तागत रखता है और सालों पेले बहुत स अगले दिन एकन उन दोनों को सभी से चिपाकर आइलेंट से बाहर निकला देते हैं लुका हेरी के साथ उसके किंग्डम कोबग लोड़ता है लेकिन और अंदर जाने से मना कर देता है और हेरी को बताता है कि मेरे पितान है अपना अकरी समय में मुझे मेरी मा के बारे में बत जाने जाना है तो एरी लोका से अलविदा लेता है और से कहता है कि तुम्हारे डेट ने मेरी जान बचाने के लिए अपनी जान गवादी इसलिए अगर तुम्हें किसी भी चीज़ के जोरत हो तो मुझे जरूर बताना मैं तुम्हारी पूरी मदद करूंगा फिर लोका मां से उसे कुछ पता चल सके लुका जब अपने घर पहुंशता है तो वहां गलती से उसके डेट का सिक्रेट रूम खुल जाता है जहां उसके डेट के बहुत सा रिसर्च का सामन पढ़ा होता था इनी सामानों में से लुका को अपने डेट की एक डायरी मिलती है जिसे जब वो पढ़ता है तो उसे पता चलता है कि उसकी मां भी एक जनेतियन योदा थी इसलिए लाड़ जिया उसे पकड़ कर अपने साल ले गया क्योंकि नर्क के दौर को खोलने के लिए जनेतियन मंतर की आउशकता है औरो मंतर सी मांड़ा ही जानती थी इसलिए मांड़ा ने खुद को एक शिल्ड में बंद कर लिया ताई कि लाड़ जिया उसे मंतर ना जान सके जिसका मतलब है कि अभी भी जीन्दा है साथ य पेंकराज ने इस डाएरी में ये भी लिखा होता है कि मैं लाड़ जा को हराने के लिए जनेतियन स्वोड और जावा जी और नर्क के लिए बंद कर देगा ओर ने लगता है कि उसक्यावा का रंग पिला था जो जनेतियन के लोग की निशानी ह कहानिया है तो सेंचों से बताता है कि यह सब सच है और तुमारे पिताने मुझे बताया था कि सिफ सचा जनेतियन योदा ही उस जनेतियन सोड को म्यान में से बाहर निकाल सकता है तो लुका उन से पूछता है कि तलवार अभी कहां पर है जिस पर सेंचों बताता है कि तलवार मोश्टर और राज्जी के किंग रोडिकरों के पास है ये सुनने के को एक ब्लू क्रियेचर दिखाई देता है जो लाड़ जाके महल से ही उसका पीछा कर रहा था और जब लुका को विश्वाश हो जाता है कि उसे उस ब्लू क्रियेचर से कोई खत्रा नहीं है तो लुका उसे अपना दोस्ट बना लेता है और उसका नाम गुरूट रखता है फिरो दोनों साद में सफर पर आगे बढ़ते हैं और रात में जब वो आराम करने के लिए एक गुफा के पास रुकते हैं तो उस गुफा में मौजूद सेवर टू टाइगर उन पर हमला कर देता है लेकिन जल्दी लुका को पता चल जाता है कि उसका बश्वन का दोस्पर था कि जो भी उस ब्योंड रेगन से उनके किंग्डम को बचाएगा उसकी शादियों अपनी बेटी से करवा देंगे लुका मेल में जाकर किंग रोडिग्रो से मिलता है और नेवी लुका की पीली आखे देखकर विश्वाश हो जाता है कि उस जनेतियन तलवार को मियान से बार निकाल सकते हैं और उसे उस रूम में लेकर जाते हैं जहां तलवार रखी हुई थी लेकिन ओदेखते हैं कि और पूरी जगए टूटी हुई है जिससे हो समझ जाते हैं कि ब्योंड मोश्टर उस तलवार को चुरा कर अपने साल ले गया है इससे किंग बहुत दुखी होते हैं लुका को भी कुछ समझ नहीं आता क्योंगे उसे लगता था क्यों ब्योंड को नहीं आरा पाएगा लेकिन जब राजकुमाइन नेरा उसके पास आती है और उसे बताती है क्योंसे शादी के लिए तियार है तो लुका इससे बहुत खुश होता है क्योंगे उसे प मदद से उसे फिर से नॉर्मल कर देती है और जब लोका उस लेड़ी को देखता है तो उसे पता चलता है क्यों लेड़ी उसकी बच्वन की दोस्त बियंका है जिससे हो बहुत खुश होता है फिर बियंका भी ब्योन को मानने के लिए लुका के साथ जाने लगती है लुका उसे अपने साथ चलने से मना करता है क्योंकि अकेलाई उसे अराना चाहता था लेकिन बियांका उसकी बात नहीं सुनती और उस सब उस जयर पर आ जाते है जहां बियां रहा करता था उन्हें वाज जनेतियन सोट नजरा जाती है और उस सोट को हसिल करने लगते है लेकिन तबी ब्योन जाग जाता है और उन सभी पर हमला करने लगता है ये देकर लुका ब्योन का ध्यान बटकाने लगता है और ब्योन का मौका पाकर वो तलवार हसिल कर लेती है और उस तलवा कोम्यात से नहीं निकाल भाता क्योंकि वह बहुत दर जाते हैं और वह सभी अपनी जान बचा कर वहां से भागने लगते हैं लेकिन ब्योंन उनका पीछा करते हुए पुरे किंग्डम में तबाई मचाने लग जाता है तब ही लुका को याद आता है कि जब वह ब्योंन से कर लेता है और लुका जब उसकी तीसरी आँख फोड़ कर उसे मारने लगता है तो ब्योंन उसे गयता है कि मैं मरना नहीं चाहता मेरी जान बक्ष दो मैं हमेशा तुम्हारा गुलाम रहूंगा और अब ब्योंन के आँखों का रंग भी बदल जाता है क्योंकि अब तो लुका उसे गयता है कि राजा ने मुझे वचन दिया था कि वो नेरा की शादी मुझे करवा देंगे तो इसे ब्योंका समझ जाती है कि लुका ब्योंन को अकले इसलिए हराना चाहता था ताकि वो नेरा से शादी कर सके ब्योंका भी से खुश होती है और लुका को महल लेकर जाती है जाओ लुका को बताती है कि तुम्हें शादी से बेले नेरा को प्रपोस करना होगा क्योंकि यही हर लड़की का सबना होता है लेकिन लुका नेरा के सामने खुलकर बात नहीं कर पा रहा था इसलिए बियंका उसकी मदद करती है नेरा इससे खुश हो जाती है फिर रात को जब लोका वापस बार में सोने के लिए लोड़ता है तो देखता है कि बियंका ने बहुत ज़ला ड्रिंक कर रखी है जिसे उसे कुछ समन नहीं आता क्योंकि बियंका पेले इसी नहीं थी फिर लोका अपने रूम में जाने लगता है लेकिन तब उसके पास एक ब सिरम देती है जिसे जब लोका रात को पीता है तो सबने में खुद को बियंका के साथ देखता है जिसे अब उसे भी एसास हो जाता है कि वो दिल से बियंका को चाता है इसलिए जब बहार आता है तो बियंका की हालत देखर समझ जाता है कि बियंका भी उससे प्यार करती है इसलिए गम में इतनी ज़्यादा ड्रिंक करने लगी थी। अगले दिन लुका राजा रोटिकरों के पास जाता है और उनको जनेतियन तलवार देते हुए बताता है कि मैं वो योद्धा नहीं हूँ जिसके बारे में बहिशानी हुई थी। ओर मैं नेरा से शादी नहीं कर सकता क्योंकि मैं दिल से किसी और को प्यार करता हूँ। करने से ब्यांका पुरी तरह से हिरान होती है मगर लुका से प्यार करती थी इसलिए वहां बोल देती है लुका बहुत खुश होता है और उस और लेडी को थेंस कहता है फिर और लेडी वहां से चली जाती है और हमें पता चलता है कि और लेडी और कोई नहीं बलकि नेरा होती है जो वियंका और लुका की दोसी देखकर समझ गई थी कि उढ़नों एक दूसरे से प्यार करते हैं इसलिए उसने लुका को इस बात का इसास करवाया था फिर दिखाया जाता है कि लुका और वियंका शादी कर लेते हैं और बहुत ही जल्द उनका एक बेटा पेदा होता है जिसका नाम हो एलूस रखते हैं, एलूस भी एक जनेथियन होता है, क्योंकि उसके आंके बिलकुल लुका की तरह पिली थी, लुका बियंका से कहता है, कि तल्वा लगातार हिल रही है, इसलिए मुझे जनेथियन योदा को डूनने के लिए निकलना होगा, क्योंकि मुझे बहुत दिन हो चुके हैं, लेकिन तबी लाट जाके डीमन उन पर हमला कर देते हैं, जिस्तियों सब गुपत रास्ते से, वहां लडने लग जाते हैं, लेकिन और बहुत जादा होते हैं, इसलिए घुके हमला कर के उसे दूर गिरा देते हैं, तबी एक डीमन लुका पर खमला करके, उसे दर्टी कहरायों में फिंक देता है, जिसे उन्ने लगता है कि उमर गया है, लेकिन और पत्थर को पकड़ कर भज गया था लाड़ जिया भी वहाँ पर आ जाता है जो बियंका को पकड़ लेता है वहीं लुका भी बहुत मुश्किल से काई से बाहर निकल आता है और जब बियंका को लाड़ जिया के पास देखता है तो लाड़ जिया पर हमला करने कोशिश करता है लेकिन लाड़ जिया अप की बातों पर विश्वाश नहीं होता तो लाड़ जिया वियंका को बताता है कि तुम्हारे परिवार ने तुम्हें गोल लिया था इसलिए उन्होंने तुम्हारी आखो पर जादू किया जिससे किसे को पता ना चले कि तुम्हें जनेतियन हो फिर वियंका को लुका की मा के प कर दूंगा क्योंकि एक जनेतियन ही मन इमन दूसे जनेतियन से बात कर सकता था और जब बियंका मांडा से बात करती है तो मांडा उसे बताती है कि लाठ जया तुम से जुड भोर रहा है इसलिए तुम उसकी बाद मच सुनो तो बियंका भी उनकी बास समझ जाती है और वो लाट जाय के उपर हमला करने लगती है जिस बाद पर गुस्षा होकर लाट जाय बियंका को भी लुका की तरह पत्थर की मुर्थी बना देता है अब समय बीता जाता है और देखते ही देखते 8 साल भी जाते हैं वाया में लुका के बेटे एलुस को दिखाया जाता है जो बड़ा हो चुका है और उसेंजों के साथ मिलकर किसी तरह बहुत मुश्किल से मौस्टर को हराते हुए एक मेजिकल चड़ी को आसिल कर लेता है जिसकी मदद से वो अपने डेट लुका को एक बार फिर से नॉर्मल कर देता है लेकिन जब लुका एलुस को देखता है तो एलुस को पेचान नहीं पाता लेकिन जब एलुस लुका को बताता है क्यों उसका बेटा है तो लुका बहुत खुश होता है क्योंकि उसने पूरे 8 साल के बाद अपने बेट जाते हैं जो एलूस पर अमला करके उसकी तलवार दूर गिरा देते हैं यह देखकर लूका अपने बेटे को जनेतियन तलवार देता है और एलूस तलवार को बढ़ी आसानी से उसकी म्याद से निकाल देते हैं do无श्त पहुत होता है जो विस बढ़ने लगते हैं लेकिन और देखते हैं कि और आक्षासों की संख्या काफी जादा होती है और ने किले पर पहुंचने में उस डेगन की मदद चाहिए थी जो इंसानी रूप में लोग के बीच छिपा हुआ था इसलिए और सभी डोक्रेगन के पास पहुंच जाते हैं जा लोका अपने पास रखा हुआ और का एक टुकड़ा उन्हें दिखाता है जो से बच्पन में मिला था तो एगर उसे बताते हैं कि यह नकली है लेकिन यहां से बहुत दूर एक आईलेंड में एक परी रहती है जो तुम्हारी उस वाप को ढूंडने में मदद कर सकती है लेक के साथ परी की तरह निकल पड़ता है रास्ते मेंने कुछ रोबोट्स मिलते हैं जो इनके ओपर हमला कर देते हैं लेकिन लोका ब्लू क्रियाचर के साथ किसी तरह वहां से निकल जाता है और अब यह लोग परी के पास पहुंच जाते हैं परी लोका की मदद करने के लिए पर आजी हो जाती है और लोका को एक नकली मेजिकल ओप देकर उसे उसके बच्च्पन में भेज देती है इसके बाद हम उसी सीन को देखते हैं जिससे हमने मुवी के स्टार्टिंग में देखा था याणि कि जो लड़का लोका से मेजिकल ओप के बारे में पूच रहा था वो लड़का और कोई नहीं बलकि फ्यूचर से आया लूका ही था क्योंकि बच्पन में लूका को वो और बेकपाट पर मिला था इसलिए लूका बड़ी चालागी से नकली ओप से असली ओप को एक सेंच कर लेता है और अब लूका असली ओप को लेकर वापस आ जाता है फिरो बियंका अपने बेटे एलूस को देखकर बहुत खुश होती है बियंका उने बताती है कि लाड़ जिया ने मांडा को उपर पहाड़ पर रखा हुआ है तो वो सर्भी एकन पर बेटकर उस पर जाने लगते हैं तब ही लूका को अपनी मौम के वाद सुनाई देती है जो मौम की मदद के लिए उनके पास पहुंच जाता है लेकिन अपनी मौम को बचा नहीं बाता और उसकी मौम की वहीं पर डेत हो जाती है अपनी मौम की मौस से लुका वह दुखी होता है तभी लाड़ जिया के मौस्टर उनके उपर हमला करना शुरू कर देते हैं और अब कि संग्या बहुत जादा होती है लेकिन तभी वहाँ पर ब्योन हेरी की पुरी सेना के साथ लुका की मदद के लिए आ जाता है क्योंकि हेरी ने वादा किया था क्योंकि मदद करने आएगा अब इनके और लाड़ जिया की सेना के बीच में एक खतरनाक फाइड होना करने लगता है क्योंकि एलुस एक जनितियन योदा होता है इसलिए और लुका के साथ मिलकर अपनी जनितियन तलवार से उसे मार डालता है लाड़ जिया को मार कर ये दोनों बहुत खुश होते हैं लेकिन लाड़ जिया भी भी मरा नहीं होता और और मांड़ा की पावर को नर के पोर्टल को खोल देता है लेकिन इस दोरान वो खुद दि मारा जाता है एलुस पोर्टल को खुलता देख अपनी जनितियन तलवार को उस पोर्टल के अंदर फेक देता है जिसकी वाद जैसे अब दिरे दिरे पोर्टल बंद होना शुरू हो जाता है ये देखकर बलकि एक ग्राफिक्स गेम है और नीम जो अपनी पाउर की मदद से लुका को सब कुछ दिखाता भी है कि किस परकार उसके आसपास की सारी चीजे ग्रेफिक डिजाइन से बनी है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि वास्तों में लुका एक लड़का होता है जो अपने रियल लाइफ में इस गेम को खेल रहा होता है लेकिन और इस गेम में इतना खो गया था कि वो गेम और रियल लाइफ में फर्क नहीं कर पा रहा था यहाँ बन नीम जो लुका को बताता है कि मैं एक वाइरस हूँ और मैं इस गेम को खत्म करना चाता हूँ लेकिन लुका इस गेम को बहुत पसंद करता था इसलिए निम्जों से लड़ने लगता है मग़र निम्जों लुका पर भारी पढ़ रहा होता है तभी और ब्लू क्रियेचर लुका के सामने आ जाता है जो से बताता है कि मैं इस गेम का इंटी वाइरस हूँ और उन लूका को एक सोड देता है जिससे और दोनों मिलकर निम्जो को मार देते हैं निम्जो के मरते हैं सब कुछ नॉर्मल हो जाता है और लूका एक बार फिर से एलोस और बियंका से मिलकर बहुत खुश होता है और अब हेरी और ब्योन लोका से विदा लेकर आजे चले जाते हैं इसके बाद लोका अपनी फेमेली के साथ मिलकर वापस लोटने लगता है मागर अब उसे पता था कि गेम खत्म हो चुका है और उसे वापस असली दुनिया में लोटना होगा इसलिए बियंका और अपने दोस्तों के साथ बाते कर रहा होता है और यहीं पर यह मूवी एंड हो जाती है और गाइस आपको वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बोक्स में जुरू बताएं और इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आपका दये दिल से शुक्रिया थेंक्स वर ओचिंग